अकुराज वीर महता जैशी राधे, आप सबको मेरी तरह से प्रणाम वैसे तो मैं महराजी क्या किरा ही बोल सकता हूं परन्तु फिर भी जो मेरी समझ है उसके अनुसार मैं आप क्या कि कुछ व्यक्त करना जाता हूं तो जैसे की हम सबको पता है की गीता जी में अलग अलग प्रकार के योग कर्म के बार्मे में उताया और 18 अधाय के 66 श्लोक में भगवान गीता का सार अर्जुन के सामने प्रकट करते हैं सर्व धर्मान परित्यज्यम मामे कम शरनम रज अहम त्वाम सर्व पापे भ्यो मोक्षिय श्याम मा शुच इसमें भगवान खेते हैं कि जो मैंने तुम्हें बताया है उसका सार सब प्रकार के धर्मों का परित्याग करकर तुम मेरे चरनों की शरनागत हो जाओ मेरे चरनों की शरन में आजाओ जिससे मैं तुम्हारे सब पापों को हर लूँगा और तुम बस मेरी शरन में आजाओ मनुष्य क्या करता है भगवान की शरण में तो आता नहीं बाहर से कहता है कि मैं भगवान की शरण में हूँ परन्तु अंदर से अन्य आश्रियों की तरफ जाता है हमें भगवान का अनन्य प्रेमी बनना है बाद में भगवान को दोश देता है, उनने मेरा साथ नहीं दिया, भगवान कह रही है, मा मेकम शरण अम्रज, आप भगवान की शरण में आईए, वो आपके सब पाप फड़ लेंगे, जिस भक्ती का अर्थ, लोग समझते हैं कि सब कुछ छोड़ कर बस भक्ती करना है, परन के लिए खाना और यह हो baik, हम अगर यह सोच कि हम भगवान के लिए सब कर रहे हैं, तो जितने घंते वो खाना वनाएगी, उतने घंते भी भक्ती ही होगी, खाना तो उसकें बच्चे ही खाएंगी, परन्तु उतनी देर भक्ती हो जाएगी, और अगर इसको अपने जीवन म कोई दुराचारी व्यक्ती भी अपना ले कि मैं जो कर रहा हूं भगवान के लिए कर रहा हूं उसका भी कल्यान हो जाएगा जिस परकार एक चोर कहे कि मैं भगवान के लिए चोरी कर रहा हूं कुछ दिन बाद उसका मन परिवर्तित हो जाएगा कि भगवान के लिए इतना त तो पुझे महाराश जी ने आग्या दे दी और इस बच्चे को बहुत बहुत शुब काम नहीं हमारे बीच